क्वेश्चन है आपका माइनस का अर्थ भाग प्लस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ घटाना और गुणा का अर्थ जोड़ना है तो निम्न में से कौन सी समीकरण सही है? तो वन बाई वन चारों ही समीकरण आपको चेक करनी है और जहां पर आपकी समीकरण सही आ जाएगी वो आपका आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले इक्वेशन नंबर फर्स्ट को चेक करते हैं। तो यहाँ पर छः भाग बीस लिखा गया है, तो भाग का अर्थ आपका घटाना होता है, तो छः माइनस बीस हो जाएगा। उसके आगे गुणा है तो गुणा का अर्थ जोड़ना होता है, प्लस कर देंगे बारह, उसके बाद में प्लस है तो प्लस का अर्थ हो जाएगा गुणा सेवन, और उसके आगे आपका माइनस है तो माइनस का अर्थ भाग हो जाएगा भाग एक, और ये किसके बराबर आना चाहिए, सत्तर के बराबर आना चाहिए। तो इसे हम आगे सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले भाग करेंगे तो सात में एक का भाग देंगे आपका सात बचेगा। तो इक्वेशन आपकी आ जाएगी छः माइनस बीस प्लस बारह गुणा सात। अब यहाँ पर हमें बीस में से छः को घटा लेंगे तो कितना बचेगा, माइनस का चौदह बचेगा, प्लस बारह साते कितना होता है आपका चौरासी होता है। तो चौरासी में से चौदह घटाया तो आपका सत्तर बचा, और ये कैसा बचा, प्लस का बचा, और यही आपको इक्वल टू में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये जो समीकरण है ये बिल्कुल सही है। तो आगे वाली जो बी सी डी समीकरण है वो आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सही समीकरण आपसे पूछी गई है और ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है A B C D E और एफ केंद्र की तरफ मुँह करके बैठे हैं एक वृत्त में, डी एफ ए और बी के बीच में है, ए डी के बाईं ओर दूसरे है और ए की दाईं ओर दूसरा है, डी के विपरीत कौन बैठा है ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक सर्किल बना लेते हैं जिसके चारों ओर कितने व्यक्ति बैठे हैं, छः व्यक्ति बैठे हैं। तो छः व्यक्ति हम यहाँ पर बैठा देते हैं। अब इसे क्वेश्चन के अनुसार बैठाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले कहा गया है डी एफ और बी के बीच में है। तो आपका जो डी बैठा है वो किसके बीच में बैठा है? डी को हमने यहाँ पर बैठाया और ये आपका एफ और बी के बीच बैठा है। तो एफ और बी के बीच में हमने डी को यहाँ पर बैठा दिया है और आगे कहा गया है ए डी के बाईं और दूसरा है। जो आपका ए है उसे डी के बाईं ओर, तो बी का बायां आपका ये हो जाएगा, लेफ्ट साइड हम चलेंगे, बी के बाईं ओर लेफ्ट ये वाला हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने ए को बैठा दिया और दूसरा है और ई के दाईं ओर दूसरा है। तो ई को हमें यहाँ पर बैठाना पड़ेगा, तभी ये बाईं ओर दूसरा आएगा ए और डी को यहाँ पर हमने बैठा दिया, एफ को बैठा दिया, बी को बैठा दिया, ई को बैठा दिया और ए को बैठा दिया। तो बचा क्या? सी आपका बचा। तो सी को यहाँ पर बैठा देंगे। और क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है डी के विपरीत कौन बैठा है, तो डी के अपोजिट कौन बैठा है? यहाँ पर सी बैठा है डी के अपोजिट, और ये आपको ऑप्शन नंबर टू में गिवन है। तो दिए गए क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन नंबर टू आंसर ये हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। इसके लिए आपको यहाँ पर एक नंबर सीरीज गिवन है और इसका एक नंबर यहाँ पर मिसिंग है, जो कि आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो सबसे पहले हम नंबर सीरीज लिखते हैं। तो नंबर सीरीज है चौरानवे, अट्ठासी, उन्यासी, सड़सठ और उसके आगे खाली स्थान है। तो ये आपकी जो नंबर सीरीज है वो किस ऑर्डर में है? डिसेंडिंग ऑर्डर में है। तो सबसे पहले आपको 94 से 88 पर जाना है। तो 94 में से अगर माइनस का छः घटा दिया जाए तो आप 88 पर पहुंच जाओगे। आगे 88 से आपको 79 पर जाना है। तो 88 में से माइनस का नौ घटाओगे तो आप 79 पर पहुंच जाओगे। सिमिलरली
सेवेंटी नाइन से आपको सिक्सटी सेवन पर जाना है तो कितना घटाना पड़ेगा? माइनस का बारह घटाना पड़ेगा। और अभी सिक्सटी सेवन से आपको खालिस्तान वाली जगह पर जाना है तो कितना घटाना पड़ेगा? तो इसके लिए प्रीवियस में घटाई गई संख्याओं का एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले हमने माइनस का छः किया, उसके बाद में माइनस का नौ किया, उसके आगे माइनस का बारह किया। तो माइनस के छः से माइनस के नौ में हमने माइनस का तीन बढ़ाया, माइनस के नौ से माइनस के बारह में हमने वापस से माइनस का तीन बढ़ाया। सिमिलरली माइनस के बारह में माइनस का तीन बढ़ाएंगे तो माइनस का पंद्रह हो जाएगा। तो सिक्सटी सेवन में से अगर हमें पंद्रह माइनस करेंगे तो हमें खालिस्तान वाली संख्या प्राप्त होगी। तो सात में से पाँच गया, आपका दो बचा, छः में से एक गया तो आपका कितना बचा यहाँ पर? पाँच बचा। तो संख्या क्या आ गई आपकी? बावन आ गई। और ये हमने यहाँ पर खाली स्थान पर लिख दी है और ये हमें ऑप्शन नंबर टू के अंदर मिली है बावन संख्या। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए आपको यहाँ पर तीन बाई चार की टेबल गिवन है, जिसमें आपकी यहाँ पर तीन रो है और चार आपके यहाँ पर कॉलम है। तो इसे हम सॉल्व करेंगे और इसमें यहाँ पर आपके दो नंबर मिसिंग है, ये दोनों ही नंबर यहाँ पर आपको फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व करते हैं। तो आपके फर्स्ट वाले रो को हम कंसिडर करते हैं। तो फर्स्ट वाली रो में एक चार नौ लिखा गया है, तो यहाँ पर आगे क्वेश्चन चिन्ह लिखा गया है। तो आप सभी जानते हैं जो चार होता है वो आपका दो का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार नौ क्या होता है, नौ आपका तीन का स्क्वायर होता है और एक क्या होता है, एक आपका एक का स्क्वायर होता है। तो सबसे पहले हमने एक का स्क्वायर किया, उसके आगे दो का स्क्वायर किया, उसके आगे हमने तीन का स्क्वायर किया। तो आगे क्या करेंगे, हमें चार का स्क्वायर करेंगे। तो चार का स्क्वायर कितना प्राप्त हो जाएगा, सोलह आपको प्राप्त हो जाएगा। सिमिलरली सेकंड वाले रो को हम देखते हैं तो ये कम्प्लीटली फिलअप है और इसमें आपके नंबर एक दो तीन चार कंटिन्यूसली नंबर लिखे गए हैं। अब हम थर्ड वाली रो को कंसिडर करते हैं तो इसमें आपका पहला नंबर दो लिखा गया है, उसके आगे चार लिखा गया है, उसके आगे छः लिखा गया है और उसके आगे क्वेश्चन चिन्ह है। तो सबसे पहले आपको
दो से चार पर जाना है तो दो में कितना जोड़ना पड़ेगा? दो में दो जोड़ोगे तो चार पर पहुंच जाओगे। इसी प्रकार ही चार से आपको छः पर जाना है तो चार में कितना जोड़ेंगे? चार में हम दो जोड़ेंगे। इसी प्रकार ही छः से आपको क्वेश्चन चिन्ह पर जाना है तो प्रीवियस में हमने दो जोड़ा, उसके बाद वापस दो जोड़ा, तो आगे भी हम दो जोड़ेंगे तो छः और दो कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा। तो संख्या कितनी आ गई हमारे? मिसिंग नंबर वाली संख्या सोलह और आठ आ गई, और ये आपको ऑप्शन नंबर ए में गिवन है। तो दिए गए क्वेश्चन का हमारा ए आंसर हो जाएगा।